नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Prince education point पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके Indian Coast Guard Navik GD और डीबी और यांत्रिक के बारे में कि आपके स्टेज टू में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स यानी फुल डिटेल में इसके बारे में जानेंगे, क्या कितनी फोटो स्टेट लेके जानी है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आप सभी को लेके जाने हैं, फुल डिटेल में आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आपसे कहना चाहूँगा, देखिए अगर आप स्टेज टू में आगे नहीं के अपीयर होने वाले हैं, यानी आपको स्टेज टू में अगर जाना है तो आपकी इस वीडियो को कंप्लीटली देखिएगा, जिससे आपको सारा डाउट्स क्लियर हो जाएगा। क्योंकि कमेंट आ रहे थे तो मैंने सोचा क्यों ना एक वीडियो बना दिया जिससे सभी कैंडिडेट को अपनी मतलब हेल्प हो जाए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, देखिए शेड्यूल आ चुका है ऑलरेडी, मैं उसके ऊपर वीडियो भी बना चुका हूँ। देखिए उसी के कमेंट के आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए आपकी मैं बात करूँ तो देखिए ट्वेंटी नाइन जून से आपका फिजिकल वगैरह स्टार्ट होने वाले है, जो भी आपका प्रोसेस है स्टेज टू में वो स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। अब मैं आपकी बात करूँ तो देखिए आपको ये सब रिपोर्ट बना लेके जानी होगी कोविड नाइन्टीन की। आगे बाद में डिटेल में अभी थोड़ा सा बता देता हूँ शॉर्ट शॉर्ट में, जिससे सभी कैंडिडेट को हेल्प हो जाए। और बात करूँ देखिए आपके फिजिकल में वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की रनिंग होगी, जो कि सेवन मिनट में होगी, यानी वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की रनिंग होनी है, जो कि सात मिनट का आपको टाइमिंग मिलने वाला है, ठीक है। आगे बात करूँ उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और देखिए उसमें मेडिकल एग्जाम नहीं लिया जाएगा। एडमिट कार्ड की बात करूँ तो एडमिट कार्ड आपके सिक्सटीन जून two thousand twenty one से स्टार्ट हो जाएंगे डाउनलोड होना, और शाम के पाँच बजे से आप डाउनलोड कर पाएंगे। उसकी वीडियो मैं आपको चैनल हम अपने चैनल के माध्यम से दे दूंगा, यानी जैसे ही आपके एडमिट कार्ड आएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। अब चलते हैं बैक, थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ स्टेज टू में आपके डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रिक्वायरमेंट है, जरूरत क्या है, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं इसके बारे में भी। आ, सबसे पहले चलते हैं अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे, जो कि आप ऑफिशियल वेबसाइट पे देख पा रहे होंगे। मैं हूं इस टाइम ऑफिशियल वेबसाइट पर, यानी इंडियन कोस्ट गार्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो आपके स्टेज टू के लिए जो डॉक्यूमेंट चाहिए उसके बारे में हम बात करने वाले हैं, जो कि स्टेज टू यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। स्टेज टू में जो आपका डॉक्यूमेंट चाहिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं colour print out of online application e admit card of stage first and stage second. कहने का मतलब है कि आपको कलर प्रिंट आउट निकलवा के ले जाना है, जो कि आपका स्टेज फर्स्ट का और स्टेज सेकंड का जो आपका एडमिट कार्ड है, यानी कि आपका स्टेज सेकंड का एडमिट कार्ड आप सिक्सटीन से डाउनलोड कर पाएंगे, सिक्सटीन जून से। और आपका पहले का जो आपने फर्स्ट एग्जाम दिया है सीबीटी एग्जाम, उसका प्रिंट आउट आपको निकलवा के लेके जाना होगा, ठीक है, जो कि कलर प्रिंट आउट होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। ये बात क्लियर होगी। आगे बात करते हैं सेकंड टॉपिक, यानी सेकंड जो पॉइंट आपका रहने वाला है, सेकंड आप देख सकते हैं photo ID as mention on application. अगर आपने फोटो आईडी में जैसे कि काफ़ी कैंडिडेट आधार कार्ड देते हैं, ज़्यादातर कैंडिडेट, तो आपको आधार कार्ड की फोटो लेके जाना होगा, ठीक है। फोटो आईडी लेके ओरिजिनल लेके जाना है, ये भी आप ध्यान रखना है, ये नहीं कि फोटो स्टेट, फोटो स्टेट के बारे में भी बताऊंगा, पहले आपको ओरिजिनल बता रहा हूँ, ठीक है। इसको आपको ओरिजिनल यानी आपको आधार कार्ड लेके जाना है, या फिर आप किसी कैंडिडेट ने पैन कार्ड लगाया है तो वो पैन कार्ड लेके जाएगा, ठीक है। ये बात क्लियर होगी, यानी जो भी आपने फिल किया है एप्लीकेशन फॉर्म में वही आपको आईडी लेके जानी है, ठीक है ना। आगे बात कर लेते हैं, देखिए आपका original document as submit submitted in the एप्लीकेशन फॉर्म यानी सबमिशन ऑफ फॉर्म, यानी कि आपने एप्लीकेशन फॉर्म जब फिल किया होगा उस टाइम पे आपने क्या क्या लगाया होगा, टेंथ क्लास की मार्कशीट लगाई होगी, ट्वेल्थ की मार्कशीट लगाई होगी और आपने कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह ई जो भी लगाया आपने वो सभी डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने होंगे ओरिजिनल, ठीक है। क्योंकि देखिए भाई कोस्ट गार्ड का क्या मतलब है कि बिल्कुल भी वो ये नहीं कहता कि मतलब डॉक्यूमेंट्स में बिल्कुल भी गलती होती है तो वहाँ से तुरंत बाहर कर दिया जाता है। डॉक्यूमेंट्स में बहुत स्टिक है आपका। कोस्ट गार्ड की बात करूँ तो बिल्कुल भी गलती ना करें, उन सभी से कहना चाहूँगा सभी कैंडिडेट से, ठीक है ना। जो जो मैं बता रहा हूँ उन सभी डॉक्यूमेंट्स को आप केयरफुली सुनेंगे और उन सभी को तैयार करेंगे, ठीक है। क्योंकि क्या फ़ायदा अगर आप एक भी चीज़ भूल गए तो वहाँ से आपको आउट कर दिया जाएगा, क्योंकि इंडियन कोस्ट वाले वाले कोस्ट गार्ड वाले कोई टाइमिंग नहीं देते हैं आपको, जिससे कि आप मतलब अपनी गलती को सुधार सकें, ठीक है। तो ये गलती पहले से ही ना करके जाए, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। मैंने आपको बता दिया जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म में जो आपने डॉक्यूमेंट्स फिल किए थे वो सभी डॉक्यूमेंट, जैसे कि आपका टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट हो गई, आधार कार्ड हो गया और आपका जैसे कि कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, ये सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने होंगे। बाकी देखिए आगे बात करूँ तो देखिए आप यहाँ पे थर्ड नंबर पॉइंट पे देख सकते हैं, डी नंबर पॉइंट पे। डी नंबर पॉइंट की बात करूँ तो यहाँ पे लिखा हुआ है through photo copy of all original document due यहाँ पे लिखा है ड्यू सेल्फ अटेस्टेड, यानी जो भी आपके सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होंगे, जो कि आपके सभी डॉक्यूमेंट्स हैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, जैसे कि आपका टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट हो गई, आधार कार्ड हो गया और आपकी कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, ई वगैरह और भी कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं आपके पास, तो उन सभी डॉक्यूमेंट्स की क्या है कि आपको थ्री थ्री फोटो कॉपी करा के लेके जानी है। कितनी? तीन तीन फोटो कॉपी करा के लेके जानी। मैं तो कह रहा हूँ पाँच फोटो स्टेट कराइए, बाकी दो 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 का सेट अपने पास रख लीजिए, क्या दिक्कत है। अगर वो आपके एक्स्ट्रा होगी तो आपके ही काम में आ जाएगी। तो आपको तीन तीन का सेट तो वहाँ पे जमा करना है, बाकी आप पाँच करा लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। पाँच पाँच का सेट बना लीजिए, तीन तीन का वहाँ पे रख लेना, बाकी दो दो का अपने पास रख लेना। बाय the way कोई ज़रूरत भी पड़ती है तो जिससे वो आपके काम में आ जाए, ठीक है ना। आगे बात करता हूँ, देखिए आपका ई नंबर पॉइंट में क्या लिखा हुआ है, जो कि यहाँ पे चेक चेक कर सकते हैं। ई नंबर पॉइंट में लिखा हुआ है ट्वेंटी इन एन ओ सी, यानी कि पासपोर्ट साइज कलर फोटोग्राफ, यानी ऑनलाइन एप्लीकेशन में आपने जो फॉर्म में फिल किए थे, जब आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया होगा तो आपने फ़ोटो करवाए होंगे, ठीक है। वो फोटो यानी कि जिस डेट के आपने करवाया वही डेट होनी चाहिए, ये नहीं कि आपका डेट अगर अलग चेंज हो गई, यानी सब कुछ सेम होना चाहिए जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म में फिल किया था फोटो, उसी फोटो का यानी कि आपको ट्वेंटी कॉपी लेके जानी है। कितनी? ट्वेंटी, बीस कॉपी लेके जानी है, यानी बीस फोटो, बीस फोटो पासपोर्ट साइज फोटो लेके जाने हैं जो अपने एप्लीकेशन फॉर्म में फिल किए थे। तो इस चीज़ का आपको ख्याल रखना होगा, बीस फोटो आपके होने चाहिए जो आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन में फिल किए थे, ठीक है। ये बात क्लियर होगी। और ज़्यादा भी करा के ले जा सकते हैं जो आपके काम ही आने वाले हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आगे लास्ट में बात करूँ तो आगे लास्ट देख सकते हैं यहाँ पे एक, यहाँ पे दे रखा है एनओसी सर्टिफिकेट, यहाँ पे जो कि आप सेल्फ अटेस्टेड कॉपी होनी चाहिए, फोर कॉपी। तो देखिए आपके उनको अगर एनओसी है कैंडिडेट कोई तो एनओसी सर्टिफिकेट अगर चाहते हैं तो वो भी आप ले जा सकते हैं, उसके लिए आपको चार यानी कि फोटो स्टेट उसकी भी करा के लेके जानी है, ठीक है। बाकी अगर आप देखिए कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो उसको भी अपना लेके जाना है, वो सब आप चेक कर लेंगे, ठीक है। बाकी मैं आपको बता चुका हूँ डिटेल में जो भी कुछ है।
ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देख लेंगे भाई, और इन सभी डॉक्यूमेंट्स को क्या है कि आप केयरफुली लेके जाना होगा। बाकी मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी दिखा देता हूँ जिससे आपको बिलीव हो जाए। जो कुछ मैंने अभी आपको बताया वही है, सेम टू सेम। देखिए स्टेज टू में आप यहाँ पे देख सकते हैं, अंडरलाइनिंग में अभी कर देता हूँ। ये देखिए जो अभी मैंने आपको सेम बताया, सबसे पहले करंट यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में बताया, colour print out of online application, stage first stage second का एडमिट कार्ड हो गया, सेकंड आपका फोटो आईडी हो गया, थर्ड आपका original documents of submitted online application, जो भी आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन में फिल किए थे वो सभी डॉक्यूमेंट्स, और आपका देखिए आपका second point three photo copy all documents की थ्री फोर यानी कि तीन तीन फोटो कॉपी चाहिए। और बाकी आपका देखिएगा एन ओ सी से यानी कि आपको तीन सॉरी ट्वेंटी यानी पासपोर्ट साइज फ़ोटो चाहिए आपके, ठीक है ना। आपको ट्वेंटी बीस पासपोर्ट साइज फोटो होनी चाहिए और आपका एनओसी सर्टिफिकेट हो गया होना चाहिए। जो कुछ लिखा है यहाँ पे वही मैंने आपको बताया, ठीक है ना। तो उन सभी डॉक्यूमेंट्स को आप अपना रेडी कर लीजिएगा। बाकी अगर स्टेज थ्री के बारे में जानना चाहते हैं तो स्टेज थ्री की ऑलरेडी वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे है। बाकी देखिए अगर आप यूट्यूब चैनल पर जाएंगे, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, एक मिनट थोड़ा सा वेट करेंगे, मैं अभी आपको दिखाता हूँ, ठीक है। हाँ ये देखिए आपको सर्च करना होगा क्या, PRINCE EDUCATION POINT। जब आप सर्च करेंगे PRINCE EDUCATION POINT, ठीक है, हाँ PRINCE EDUCATION POINT, जैसे ही आपने सर्च किया उसके बाद आप सभी के सामने सबसे पहले ऐसा लिंक, ऐसा ऑप्शन खुलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको वीडियोज़ वाले सेक्शन में जाना है और बाकी मैं तो कह रहा हूँ प्लेलिस्ट में चले आइए, ठीक है। प्लेलिस्ट में जब जाएंगे तो मैंने ऑलरेडी वहाँ पे एक प्लेलिस्ट बना रखी है जो कि आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, जो कि इंडियन कोस्ट गार्ड के नाम से ही है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं, एक मिनट, ये, ये वाली प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड के नाम से। इस प्लेलिस्ट को हम जब जैसे ही देखिए वो ओपन करते हैं आप सभी के सामने, ठीक है। इसमें मैंने सारा कुछ डिटेल में बता रखा है कि आपके स्टेज टू के, स्टेज थ्री के डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए, सब कुछ मैंने बता रखा है, ठीक है ना। बाकी देखिए आपको मैं बता दूं स्टेज टू के बारे में मैंने जो भी अपडेट होती है मैं दे देता हूँ, ठीक है ना। तो जो जो डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं वो आपको मैंने बता चुका हूँ, यहाँ पे कैसे फिल करना है ये भी डॉक्यूमेंट्स, कैसे डाउनलोड करना है स्टेज टू में, स्टेज थ्री में डॉक्यूमेंट्स क्या क्या है, ये दोनों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहने वाली है अगर आप स्टेज थ्री के लिए डॉक्यूमेंट तैयार करना चाहते हैं तो, ठीक है। इन वीडियो को जाकर जरूर चेक करिएगा, जो कि इन वीडियो का लिंक आपको description box and I button पे भी मिल जाएगा एंड स्क्रीन पे भी मिल जाएगा, ठीक है ना। और बाकी अगर देखिए प्ले लिस्ट जाके देख, देखना चाहते हो तो देख भी सकते हैं। और देखिए आपको सेकंड अपडेट मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैं आपसे एक ही बात करना चाहूँगा, देखिए जो भी वैकेंसी के रिगार्डिंग या कोई भी अपडेट होती है तो मैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से साथ ही देता हूँ। और सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा टेलीग्राम चैनल के माध्यम से दे देता हूँ, क्योंकि देखिए मैं वीडियो बाद में लेके आता हूँ लेकिन अपडेट तो होती है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर सबसे पहले दे देता हूँ। तो आपसे कहना चाहूँगा देखिएगा टेलीग्राम चैनल को जाके ज्वाइन करिएगा, टेलीग्राम चैनल का नाम है PRINCE EDUCATION POINT, ठीक है, जाके जरूर ज्वाइन करिएगा। जो कि अपडेट होती है मैं सबसे पहले यहाँ पे दे देता हूँ। नोटिफिकेशन भी जो भी आते हैं वो यहाँ पे मैं फिल कर देता हूँ। जैसा कि अभी अभी नोटिफिकेशन एक आया है आपका Indian Indian coast guard Navik GD Yantrik की आपकी वैकेंसी आ चुकी है, उसके बारे में तो देखिए नोटिफिकेशन भी मैंने यहाँ पे डाल दिया है। तो देख सकते हैं जो भी अपडेट होती है सबसे पहले मैं यहीं पे दे देता हूँ। देखिए जो कि आपका शेड्यूल आया वो भी यहाँ पे मैंने डाल दिया, सारा कुछ जो भी अपडेट होती है सबसे पहले दे देता हूँ। सो आपसे कहना चाहूँगा देखिए टेलीग्राम चैनल को जाकर ज्वाइन करिएगा। और I hope मेरे हिसाब से मैंने आपको जो वीडियो में बताया केयरफुली आपने सुना होगा, क्लियरली आपको समझ में आ गया होगा। बाकी देखिए इन सभी डॉक्यूमेंट्स को आपको तैयार करके ले जाना है, बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है, ठीक है ना। इन सभी डॉक्यूमेंट्स को आप अच्छी तरह से तैयार करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। बाकी और अगर मिस्टेक नहीं करनी है, कोई भी किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत आती है तो फिर भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कोई भी कैंडिडेट को किसी प्रकार की कोई दिक्कत है कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, भेजिएगा, आपको क्वेश्चन का रिप्लाई जरूर मिलेगा। I hope अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर करना पे सभी दोस्तों में कमेंट करके जो बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं यार, वीडियो देख लेते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और जैसे ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों बाकी मैं आपको डिटेल में आपको अगर और कुछ भी जानना है तो भेजिए, कमेंट करिएगा, मैं आपको सारा कुछ जवाब जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा, ठीक है। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।